नमस्कार, जय माता दी सबको। स्वागत है आपका हमारे चैनल Astro Bani में। कैसे हैं आप सब? उम्मीद करते हैं कि आप सब ठीक होंगे, खुश होंगे और आशा करते हैं कि आप सभी को हमारी वीडियोस पसंद आ रही होंगी। आज बात करेंगे कि इस अंग को जितना आप साफ रखेंगे उतना ही ज्यादा धन आपके पास आता रहेगा। शरीर के साथ कोई ना कोई अंग होता है जो किसी ना किसी ग्रह के साथ जुड़ा होता है। हर शरीर का अंग किसी ग्रह के साथ जुड़ा हुआ है, किसी खास महत्व के साथ जुड़ा हुआ है, कोई उसकी विशेषता है, कोई उसके पीछे कोई ज्ञान है। तो ये जो अंग है जिसके बारे में हमने बताना है, अगर आप इसे साफ सुथरा रखेंगे तो आपके पास कभी भी धन की कमी नहीं रहेगी। धन हमेशा बरसता रहेगा, आता ही रहेगा, कहीं ना कहीं से धन की आपके पास व्यवस्था होती रहेगी। जब भी आपको जरूरत पड़ेगी धन की, धन आपके आपके पास होगा। आपको किसी से मांगने नहीं पड़ेंगे, कुछ कर्ज लेने की जरूरत नहीं पड़ेगी, अपने आप ही धन का मतलब अरेंजमेंट कहें या अपने आप ही धन का बंदोबस्त हो जाएगा। इसके साथ साथ आप धन में वृद्धि भी पाएंगे। अगर आप कहीं काम करते हैं, कहीं पर लगे हुए हैं, आपका अपना काम है, किसी भी चीज का अगर आप काम करते हैं, आपका काम अच्छा खासा चलेगा, बहुत अच्छी कमाई आपको देखने को मिलेगी। जहां आप देखते हैं कि आपके पैसे फिजूल खर्ची में जा रहे हैं, जहां आपके पैसे जमा नहीं हो रहे हैं, जहां आपके पैसे आ नहीं रहे हैं अधिक मेहनत करने के बावजूद भी, बहुत मेहनत कर रहे हैं, बहुत दिमाग लगा रहे हैं, लेकिन कहीं से भी पैसे का योग नहीं बन रहा। कई लोगों को आपने सुना होगा कि हम बहुत मेहनत करते हैं, पता ही नहीं चलता पैसे कहाँ चले जाते हैं। बहुत मेहनत करते हैं, बहुत दिमाग लगाते हैं, हर बार सोचते हैं जुड़ेंगे पैसे, हर बार सोचते हैं हाँ जुड़ेंगे, लेकिन हर बार ही कुछ ऐसे खर्चे आ जाते हैं या पता नहीं लगता हमारे साथ क्या ऐसे हो जाता है कि पैसे जुड़ते ही नहीं हैं, आकर एकदम से चले जाते हैं, पता भी नहीं चलता। तो अगर ऐसी कुछ परेशानी आपके साथ आ रही है तो ये सभी समस्या दूर होंगी। बात करते हैं कि वह कौन सा अंग है जिसे आपने साफ सुथरा रखना है। चाहे आप लेडीज हैं, चाहे आप बच्चे हैं, चाहे आप बड़े हैं, आपने इस अंग को हमेशा साफ सुथरा रखना है, साफ रखना है। ये अंग है पैर। आपके पैर हमेशा साफ सुथरे होने चाहिए। इसके पीछे रीजन क्या है? इसके पीछे रीजन है कि आपके पैरों में जो ग्रह जुड़ा हुआ है, जिसके साथ संबंध है उस ग्रह का, वह है केतु। केतु ग्रह का सीधा सीधा संबंध आपके पैरों के साथ होता है। अगर आपके पैर साफ सुथरे नहीं हैं, अगर आपके पैर हमेशा गंदे रहते हैं, तो आपका केहू बहुत प्रभावित होता है। आपका केतु इतना प्रभावित होता है कि आपको बुरे रिजल्ट मिलने शुरू हो जाते हैं, बुरी चीजें आपके साथ शुरू हो जाती हैं। और जिस भी व्यक्ति का केतु बुरा होता है उसके साथ बहुत अजीबो-गरीब घटनाएं भी घटती हैं, जैसे कि अचानक से उस पर कोई केस आ जाना, अचानक से मुसीबतें आ जाना, शारीरिक रोग उसको बहुत लगते हैं, उसको हड्डियों के रोग बहुत लगते हैं। इसके अलावा धन अच्छा खासा आते हुए भी ऐसे ऐसे जगह पर निकल जाता है जैसे कभी सोचा भी ना हो। अचानक से बीमार पड़ जाना और धन का एकदम से बहुत ज्यादा खर्च हो जाना, अचानक से कुछ ऐसी विपत्ति आ जाना, कुछ ऐसी मुसीबत आ जाना जिसपे पानी की तरह पैसा आपका बह जाना, पता ही नहीं लगना पैसा चला कहाँ गया। मेहनत से जमा किया गया पैसा अचानक से दिनों में ही खत्म हो जाना, ऐसी चीजें होने लग पड़ती हैं अगर आपका केतु बिगड़ जाता है तो। शारीरिक रोग भी आपको बेहद लगते हैं, मानसिक रोग भी आपको काफी लगते हैं अगर आपका केतु खराब है तो। तो अगर आप चाहते हैं कि जीवन में आपका केतु सही रहे तो आपने अपने पैरों को सही रखना है। अगर आपका केतु जीवन में अच्छा है, यानी कि केतु को अच्छा करने के लिए, मजबूत करने के लिए पैरों को अगर आप साफ सुथरा रखते हैं तो केतु आपको बहुत अच्छे रिजल्ट देता है, आपका धन अच्छा खासा आना शुरू होता है। लोग राहु केतु से बहुत डरते हैं, लेकिन राहु केतु अगर बहुत मजबूत हो तो आपको इतना कुछ देते हैं कि कभी किसी के आगे आप सर नहीं झुका सकते, कभी किसी से कुछ मांगने की जरूरत महसूस नहीं होगी। बहुत धन आएगा, शरीर स्वस्थ रहेगा, मानसिक रूप से स्वस्थ रहेंगे, घर में खुशियां रहेंगी, सुख रहेगी, समृद्धि रहेगी और धन भी अच्छा खासा खूब सारा आएगा और बच्चों का पढ़ाई में मन, बच्चे बहुत तरक्की करेंगे। ये सब चीजें होंगी अगर आपका केतु मजबूत है तो। तो अपने घर में सुख समृद्धि चाहिए, धन में वृद्धि चाहिए तो पैर के इस अंग को, पैरों को यानी कि आपने साफ सुथरा रखना है, जिससे कि आपका केतु हमेशा मजबूत रहेगा और आपको बहुत अच्छे रिजल्ट देखने को मिलेंगे। इतने अच्छे मिलेंगे कि आपकी पूरी किस्मत भी बदल सकती है सिर्फ इस अंग को साफ सुथरा रखने से। तो इसे जरूर साफ सुथरा रखिएगा, आपको बहुत अच्छे दिन देखने को मिलेंगे। इसी के साथ इस वीडियो को हम यहीं पे समाप्त करते हैं। उम्मीद करते हैं आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी है तो इसे लाइक करें, इसे कमेंट करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। शुक्रिया।